अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूले सोलो मैं डियर स्टुडेंट्स आज हम जानेंगे MS Windows के बारे में अलिडी हम जानते हैं कंप्यूटर के दो पार्ट हैं हाड़वेर एक साफ्ट्वेर हाड़वेर जो फीजिकल पार्ट जिनको हम छूँ सकते हैं और साफ्ट्वेर वो सारे प्रोग्राम होते हैं जो कंप्यूटर के अंदर वाक करते हैं साफ्ट्वेर दो टाइप के हैं एप्लिकेशन और सिस्टम एप्लिकेशन जिसमें हम काम करते हैं और system जो computer अपने आपको manage या control करने के लिए यूज करता है, उसी में से एक है operating system, operating system बहुत सारे होते हैं, जो हम computer में अपने load कर सकते हैं, नॉर्मली हम आज पढ़ेंगे MS Windows के बारे में जो कि एक operating system है, यानि एक तरह का system software है, यानि ये computer hardware और हमारे बीच एक बिचोली, ये mediator का काम करता है, यानि हमारी बात को hardware को समझाता है, यानि हमें अगर printer से कुछ print कराना हो, तो हम direct printer से कुछ नहीं कह सकते हम जब उससे कुछ command देंगे, तभी operating system hardware से कह के उसको print कराएगा, right, कुछ application software होते हैं, जिस पे हम काम करते हैं, उस application software में आपने Microsoft Word यूज किया होगा, पेंटिंग यूज किया होगा, या गाने वगरे सुनते हैं, वो सब application software है, लेकिन ये software computer के अपने management के लिए होते हैं, जिनको हम system software कहते हैं, उसी में से एक है, MS Windows, MS Windows के, जैसे हम computer start होता है, और आप ये option दिखता है, starting windows, ये start हो जाने के बाद, आपको, जो screen सबसे पहले दिखाई देती है, उसे हम कहते हैं, desktop background, जिसके उपर सारी कुछ इस तरह से दिखाई दे रहे होते हैं, जिसमें हम already इन चीजों को जानते हैं, ये हमारा background है, ये हमारा start menu है, नीचे ये लंबा सा task bar है, इधर system tray है, इस सारी चीजों को हम already जानते हैं, हम जानते हैं, आगे बढ़ते हैं, कि अगर हमें जो background, ये windows का background दिखाई दे रहा, इसको हम change करना चाहते हैं, तो कैसे कर सकते हैं, simple, कुछ steps बताए हुए, step 1, पर राइट कलिक करिए, नॉर्मलिए आफ लेफ्ट कलिक करते हैं, लेकिन यहाँ, माउस से राइट कलिक करना है, राइट कलिक करते हैं, यह आपको open होगा, menu, इस menu में आप personalized पर कलिक करेंगे, देख सकते हैं, परसनलाइज जैसे आप पर कलिक करते हैं, कुछ इस तरह की screen दिखाई देती है जिसमें आप चूज करेंगे डेस्टाप बैक्ग्राउंड को जैसे डेस्टाप बैक्ग्राउंड पर क्लिक करेंगे आपको बैक्ग्राउंड से रिलेटेड बहुत सारी पिक्चर्स आ जाएंगी उन पिक्चर्स में से आप अलग और यहां से टाइप भी और जैसे ही आप किसी picture पर click करेंगे और नीचे save changes पर click मारेंगे आपके system का desktop का color change हो चुका होगा color से मतलब उसके background से picture बदल चुकी होगी तो इस तरह से आपने देखा कि right click करके आपने परस्नलाइज और desktop background और उसमें से अपने हिसाब का आपने choose कर लिया इस तरह से अगर यह तो आप system में होगया computer लेकिन अगर आपका बस tablet है तो tablet में भी आप अपने wallpaper को change कर सकते हैं उसके लिए आप simply tablet में नीचे इस तरह का icon दिखाए देगा जैसी उस पर आप click करेंगे उस list में एक list खुलेगी उसमें से wallpaper option को choose करना है wallpaper option को choose करते ही नीचे आएगा set wallpaper set wallpaper आप देख सकते हैं जैसे ही आप यहां पहुंचेंगे तो आएगा set wallpaper इसमें से अपने इच्छा का जो आपको wallpaper दिख रहा हो वह आप चूज कर लेंगे तो आपके tablet का भी desktop change हो जाएगा इस तरह से आप अपने tablet को भी यूज कर सकते हैं नेक्स्ट है देखिए गॉर्डन मूरे और रॉबर्ट नॉएस यह दो लोगों ने मिलके दुनिया की सबसे बड़ी माइक्रो प्रोसेसर कंपनी इंटेल इंटेल को का अविस्कार किया नहीं बनाया इस कंपनी को फॉर्म किया इंटेल का फुल फॉर्म है स्क्रीन सेवर यूज करना चाहते हैं स्क्रीन सेवर वह चीजह जो समझ किजिए आप थोड़ी देर के लिए कंप्यूटर ऑन किये हैं और बैठे हुए और उस उस बीच में आप कुछ काम नहीं कर रहे हैं जैसे ही आप कुछ समय तक रुखते हैं आटोमेटिक देखते हैं और परस्नलाइज ऑप्षन में जाना होगा सेम वैसे ही जैसे हम डेस्टा बैग्राउंड में गये थे परस्नलाइज ऑप्षन पर क्लिक करते ही हम पहुंच जाएंगे यहां और हमको पिछली बार हमने चूज किया था डेस्टा बैग्राउंड लेकिन हमको इस बार चूज करना है screen saver. screen saver पर हम क्लिक करते ही different type के screen savers हमारे पास आ जाएंगे इन में सेज जिस भी हम सब्सक्रिश मुपल चूछ करते हैं तो आपके screen पर बबल बनने लगेंगे जब आप थोड़ी देरे कलिए बैठेंगे क्योंकि इसकी timing तो भी चूछ कर सकते हैं उन फोटो को जैसे ही आप कुछ समय के लिए बैठेंगे फोटो उस पर आने लगेंगे आटमेटिकली तो इस तरह से हम screen server की भी setting कर सकते हैं उसी personalized option के द्वारा ही जाके हम इसको कर सकते हैं उसी personalized option के द्वारा हम Windows का अपनी color और भी चेंज कर सकते हैं यह निए परस्नाइज आप्सिन में जहां हमने चूज किया था स्क्रीन सेवर वहां हम इस बाद चूज करेंगे windows color right विंडो सक्राइब पर कलिक करते ही के लिए इतना ही नेक्स्ट वीडियो में हम आगे जानेगे लाइक और शेयर करना न भूने have a nice time